हेलो एवरीवन, स्वागत करती हूँ आप सभी का आज के इम्पॉर्टेंट सेशन में। तो आज हम लोग डिस्कस करने वाले हैं English sounds and phonetic symbol से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट फैक्ट्स। सो यहाँ पर जितने भी REET के एस्पिरेंट्स हैं उन सभी के लिए ये वीडियो आज इंपॉर्टेंट होगा। आपने लैंग्वेज वन लिया है, टू लिया है, दोनों ही सिलेबस में इंग्लिश में ये जो टॉपिक है ये मेंशन किया गया है और हर एग्जाम में आपके तीन से चार जो प्रश्न हैं वो यहाँ से ज़रूर आएंगे। तो सेशन अपने आप में बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, रिवीजन के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है, तो पूरा आप लोग ज़रूर सेशन को देखिएगा, बने रहिएगा। आपको कहीं ना कहीं जो ये चीज़ें हैं ये और समझ में आ जाएंगी। अगर थोड़ा बहुत भी कंफ्यूजन है तो वो भी आपका क्लियर हो जाएगा, ठीक है। एक तरह से हम समझने की कोशिश करेंगे सारी चीज़ों को। तो चलिए स्टार्ट करते हैं फाइनली, उसके बाद हम सेशन को, ठीक है। और बाद में बताना ज़रूर कि आपको सेशन कैसा लगता है, ठीक है। तो फाइनली शुरू करते हैं। सबसे पहले देखो, हम बेसिक बेसिक बातों से चलेंगे और इन सबको हम जानेंगे जितने भी सिंबल्स यहाँ पे लिखे हुए हैं। तो टोटल पहली बात एक क्वेश्चन बनता है कि टोटल इंग्लिश में कितने Sounds हैं, ठीक है। तो प्रश्न जो है वो कई प्रकार से बन सकता है। एक आपका क्वेश्चन का एक प्रकार ये हो सकता है, तरीका ये हो सकता है कि वहां पे आपका लिखा होगा कि english sounds कितने हैं, ठीक है, कितने english sounds होते हैं, या आ जाएगा कि कितने सिंबल्स होते हैं, ऐसे आ सकता है, या आ सकता है कि कितने स्पीच Sounds होते हैं, जो स्पीच हम प्रोड्यूस करते हैं वो कितने होते हैं। तो ये तीन प्रकार से कैसे भी क्वेश्चन फ्रेम हो सकता है। तो आपको याद रखना है कि अगर इसमें से कोई भी आता है तो आपका आंसर क्या बनेगा, दैट इज 44, ठीक है। तो there are 44 sounds in English. 44 total हमारी क्या होती है इंग्लिश के अंदर Sounds होती हैं, ध्वनियां होती हैं, सिंबल्स होते हैं। अब इन 44 को दो पार्ट्स में डिवाइड किया गया है, ठीक है। एक और प्रश्न ये बनता है इंग्लिश में कि भाई english sounds को कितनी कैटेगरी में डिवाइड किया गया है। तो दो कैटेगरी में english sounds को टोटल डिवाइड किया गया है। पहला आता है हमारा vowels and second one is consonants, ठीक है, याद रहेगा आपका स्वर व्यंजन यानी वॉवल्स एंड कॉन्सोनेंट्स। 44 को दो पार्ट्स में डिवाइड किया गया। इसमें भी वॉवल्स की संख्या क्या पूछी जाती है, कई बार वॉवल्स की संख्या आती है टोटल कितनी है, तो 20 हमारे वॉवल्स हैं और कॉन्सोनेंट्स कितने हैं, 24 हैं। ये सब आपको पता होगा, बेसिक बातें हैं, लेकिन रिवीजन के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है, ठीक है, बार बार इनको पढ़ना इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो वॉवल्स की संख्या क्या है, 20 है। अब पहले हम वॉवल्स को डिस्कस करेंगे, उसके बाद हम इन कॉन्सोनेंट्स को अच्छे से समझेंगे, ठीक है। तो वॉवल्स की तरफ चलते हैं। वॉवल्स में 20 वॉवल्स होते हैं, दो प्रकार में डिवाइड किया गया है। आइए देखते हैं। पहला है मोनोफ्थोंग। मोनोफ्थोंग्स 12 है टोटल इंग्लिश में।
और डिप्थोंग्स की संख्या आठ है। तो पहली बात कि आपका जो प्रश्न REET में बनता है, अगर आप प्रीवियस ईयर पेपर उठाएँगे तो वहाँ पर आपका ये प्रश्न बन चुका है कि डिप्थोंग कितने हैं, नंबर मोनोफ्थोंग इंग्लिश में कितने हैं। इंग्लिश में प्योर वॉवल पूछेगा तो भी आपका आंसर क्या बनेगा, मोनोफ्थोंग बनेगा। मोनोफ्थोंग को हम प्योर वॉवल भी कहते हैं। सिंगल वॉवल पूछेगा, सिंगल वॉवल साउंड कितने हैं इंग्लिश में, बारह हैं। तो ये इस तरह से आपके संख्याएँ पूछी जाती हैं। तो 12 मोनोफ्थोंग है। मोनोफ्थोंग को हम अलग अलग नामों से जानते हैं, इसे हम प्योर वॉवल्स भी कहते हैं और इसे हम सिंगल वॉवल साउंड भी कहते हैं। डिप्थोंग में इसी प्रकार प्रश्न बन चुका है पहले भी। ग्लाइड वॉवल्स की संख्या आ चुका है एग्जाम में कि कितने ग्लाइड वॉवल्स हैं, तो ग्लाइड वॉवल्स को हम डिप्थोंग कहते हैं। ग्लाइडिंग कई बार आता है, अगर ग्लाइडिंग आता है, ग्लाइड आता है, दोनों सेम बात है। इम्प्योर वॉवल इन्हें हम कहते हैं। अगर इसको प्योर कहते हैं तो इसे क्या कहते हैं, इम्प्योर कहते हैं, क्योंकि ये दो जो साउंड होते हैं उनके बीच ग्लाइड होता है, दो साउंड की वजह से एक नई ध्वनि प्रोड्यूस होती है डिप्थोंग में, इसीलिए इनको हम इम्प्योर वॉवल कहते हैं, ठीक है। और इन्हें हम डबल वॉवल साउंड भी कहते हैं, क्योंकि ये जो डबल वॉवल है ये कॉम्बिनेशन होता है दो प्योर वॉवल का, यानी कि दो मोनोफ्थोंग, दो प्योर वॉवल्स का कॉम्बिनेशन डबल वॉवल कहलाता है, जिसे हम क्या कहते हैं, डिप्थोंग कहते हैं, जिसे हम ग्लाइडिंग कहते हैं, जिसे हम इम्प्योर वॉवल भी कहते हैं। इनकी संख्या याद रखनी है, तीनों की क्या है भाई, आठ है, सेम है, और इनकी बारह है। अब देखो एक और यहाँ पर ट्विस्ट आता है कि जो बारह मोनोफ्थोंग है उसको भी दो कैटेगरी में डिवाइड कर दिया गया है, ठीक है। अब ये भी प्रश्न बनता है कि दो कैटेगरी कौन-कौन सी है, तो एक है हमारे कुछ शॉर्ट वॉवल्स होते हैं और कुछ हमारे लॉन्ग वॉवल्स होते हैं। बस आपको ये सुनना है, समझना है, कुछ नहीं करना है, ठीक है। शॉर्ट वॉवल्स की संख्या सात और लॉन्ग वॉवल की संख्या कितनी, पांच, सात पांच, ठीक है। अगर पूछता है पहले, अगर लिखा हुआ है पहले कि short vowels and long vowels, तो आपका पांच, आपका सात और पांच हो जाएगा। और अगर क्वेश्चन बनता है कि लॉन्ग एंड शॉर्ट वॉवल्स, तो लॉन्ग क्या है, पांच है, ठीक है। तो पांच लॉन्ग वॉवल याद रखना है, सात शॉर्ट वॉवल्स याद रखना है। अब सबसे पहले हम शॉर्ट वॉवल से चलते हैं, कौन-कौन से हमारे शॉर्ट वॉवल्स होते हैं, बस आपको समझना है हिंदी और कुछ नहीं करना है, ठीक है। इसमें कोई भी आपका ऐसा कोई इसमें ट्रिक नहीं है, आप जितना प्रैक्टिस करेंगे ये डिपेंड करता है आप पे कि आपने इनको कितनी बार देखा, आपने इनकी कितनी प्रैक्टिस की है, ठीक है। कोई शॉर्ट ट्रिक नहीं होता है, तो सिर्फ समझना है यहाँ पर। देखो यहाँ पर जो शॉर्ट वॉवल्स हैं उसमें पहला आता है आई। ये जो आई होती है, इसकी जो आई, ये जो आई होता है ये छोटी ई की मात्रा के लिए होता है। किसके लिए होता है, छोटी ई की मात्रा। अगर किसी वर्ड को बोलने में छोटी ई की मात्रा आ रही है ना, तो आपका ये वाला बनेगा, जैसे पिन, टिन, रिन, सिन, कुछ भी हो सकता है, ठीक है। आई, छोटा आई बन रहा है बोलने पे, पिन, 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 छोटा ई है, ठीक है। फिर ये वाला ई, ये होता है ए के लिए, ए, टेन, टेन, Ten, rain rain, ten, rain, A A की मात्रा, ठीक है। ये क्या है? ए और ई करके जो है ये ए के लिए होता है, बैट बैट, बड़ा वाला जो ए होता है ना, मात्रा वाला ए, वो है ये, ठीक है। ये ए है और ये मात्रा वाला ए है, बैट। ये क्या है? ये अ के लिए होता है, जैसे कप, पुट पुट, कप, इस तरह से जो हमारे वर्ड होते हैं वो उसके लिए होता है, ठीक है। जैसे कप कप कप, जो शॉर्ट समय के लिए होता है। उसके बाद ये साउंड है ओ के लिए, पॉट पॉट पॉट, ठीक है। ये यू यू वाला भी पूछा जाता है। अगर यू है, कोई भी उसमें बिंदु नहीं है, तो आपका वो छोटा ऊ होता है, ठीक है। जैसे बुक बुक, पुट, बुक, या फिर वुड वुड वुड। हम वुड नहीं बोल रहे हैं ना, हम बुक बोल रहे हैं, हम बोल रहे हैं बुक बुक। तो अगर कोई वर्ड पूछता है कि इसमें कौन सी ध्वनि है, तो उस वर्ड को आपको उसी टाइम पे बोल के देखना है। मान लीजिए आपके एग्जाम में ये आ गया कि बुक में क्या है सिंबल, ये वाला यू है या फिर ये वाला यू है, दोनों में फर्क सिर्फ बिंदु का है, ठीक है। अगर ये वाला यू है तो छोटा ऊ हो जाएगा बुक। अब बोलने पे क्या लग रहा है, बुक बुक, तो छोटा ऊ है, तो हमारा आंसर क्या बनेगा, ये वाला, ठीक है। तो ये अगर यू सिर्फ यू है तो आपका छोटा ऊ हो गया। अगर उसमें बिंदु है, जो हमारे आ, क्या कहते हैं उसको हिंदी में भाई, इस तरह से बिंदु होते हैं जो आ, मुझे याद नहीं आ रहा है, तो वो आपका लॉन्ग में आता है, ठीक है। उसके बाद अगला है अबाउट, ये अ के लिए होता है, जैसे about alike, about alike, about कम समय के लिए जहां पे बोल रहे हैं। तो ये क्या है हमारे, ये हमारे शॉर्ट वॉवल्स हैं, सात शॉर्ट वॉवल्स हैं। लॉन्ग वॉवल्स देख लो पहले, लॉन्ग वॉवल्स में सबसे पहला आता है आई। अब ये सेम आई था, इसमें सिर्फ फर्क ये है ना, अगर आपका ये वाला भी आता है ना इस तरह से तो भी गलत नहीं है। ये बिंदु वाला अगर आई है तो ये बड़ी की मात्रा के लिए होता है, ठीक है। जैसे मैंने बोला फीट, फीट, हम फिट नहीं बोल रहे, इस अगर हम ये पढ़ेंगे एफ डबल ई टी तो हम फिट नहीं बोलेंगे, हम बोलेंगे फीट, फीट। ईट, ईट, खाने वाला ईट, तो ईट में हम इट नहीं बोलते, वो तो आई टी इट हो जाएगा ना, ईट हम बोलते हैं ईट। तो ईट में बड़ी की मात्रा, और पहचानने का तरीका क्या है कि बिंदु होगा, ठीक है, बिंदु होगा। उसके बाद ये है कार, आ, आ की मात्रा का, आ, बड़ा आ से आम वाला, ठीक है, तो कार, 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 ठीक है। उसके बाद ओ, बॉल, बॉल। अगर यहाँ पे क्या था भाई, यहाँ पे आपका सिंपल वाला था, ठीक है, यहाँ पे सिंपल वाला था तो यहाँ पे आपका मात्रा क्या बना, ओ, ठीक है, जैसे हॉट पॉट। और यहाँ पे जो ये ओ है ये थोड़ा सा और हम हमको क्या करना है यहाँ पर थोड़ा सा और लॉन्ग हमारा जहां पे आ जाएगा, जैसे बॉल, बॉल, ठीक है। तो थोड़ा थोड़ा फर्क है, आपको ये याद रखना है। उसके बाद ये देखो क्या है, ये यू, यू है बिंदु के साथ। मैंने बोला कि जहां पे भी आपका बिंदु होता है वो बड़े ऊ की मात्रा होती है, तो यू है यानी कि बड़ा ऊ हो गया बूट, बुट बुट नहीं बोला ना, boot, moon, spoon, spoon, moon, boot, तो बड़ा ऊ है, ठीक है। तो लॉन्ग वॉवल्स की संख्या क्या है यहाँ पे? One two three four and ये लास्ट वाला क्या है? फाइव, ठीक है। ये क्या है? ये जो ऐसे थ्री करके अगर आएगा इस तरह से, ये थ्री करके जो होता है, या अगर इस तरह से आएगा तो ये सेम है दोनों, ठीक है। इसका मतलब होता है जो अ और र की ध्वनि अगर आती है ना, किसी भी वर्ड में अ और र की ध्वनि आती है तो आपका ये वाला आंसर बनेगा। जैसे मैंने बोला बर्ड या चर्च, चर्च, अर, अर वाला मैं बोल रही हूँ, ठीक है, बर्ड, बर्ड या फर्स्ट, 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 तो अर वाला अगर साउंड आ रहा है ना, जैसे बर्ड, बर्ड, बर्ड में आ रहा है, है ना, तो ये जो बर्ड में बोलने में जो आ रहा है वो आपका ये वाला साउंड बनेगा। दोनों सिंबल आ सकता है, ये भी आ सकता है, ये भी आ सकता है, तो याद रख रहे हैं। आप चाहें तो इसका स्क्रीनशॉट जरूर ले लीजिएगा, आप अपने नोट्स खुद के बनाइए तो ज़्यादा बेटर रहेगा, ठीक है। अब देखते हैं अगले वाले पे चलते हैं। तो ये हमारे क्या थे, हमारे यहाँ पे शॉर्ट और लॉन्ग वॉवल्स थे जिनको हमने समझने की कोशिश की है। मैंने जैसे बोला कोई शॉर्ट तरीका नहीं है, ऐसे ही समझना है। अब चलते हैं डिप्थोंग्स की तरफ। डिप्थोंग आठ हैं, तो एक एक करके देखो। ई और आई, ई, ई जैसा ये था। अच्छा ये हमने अभी क्या पढ़ा, ई वाला, ये ए होता है और ये ई छोटी की मात्रा होती है तो ए ही बन गया, ठीक है। दोनों कॉम्बिनेशन को आप जोड़ेंगे ना, अभी हमने इनकी हिंदी पढ़ी, आप यहाँ पे अगर इनकी हिंदी देखेंगे तो आपको इजीली समझ में आ जाएगा। जैसे ई है तो ये ए के लिए था और ये आई मैंने क्या बोला, छोटी की मात्रा के लिए होता है, तो ए ही हो गया, ए हो गया, हमें पता चल गया इसका साउंड ए। जैसे gate, gate, plate, plate, gate, same वाला, ठीक है, गेट, गेट, गे, बोलो आप भी बोलिए साथ साथ, गेट, गे, ए और ई आ रहा है कहीं ना कहीं, गेट, गेट, ठीक है। उसके बाद ये क्या है, ए और I, I, time, time, crime, time, ठीक है, आई, आई हो गया। उसके बाद ये ओ था, हमने अभी पढ़ा, ये ओ था ऐसे वाला उल्टा सी, और ये ई, ओ ई होता है तो ये बनेगा ऑय, जैसे बॉय या मैं बोलूं टॉय, बॉय, टॉय, ऑय बन गया, ठीक है, ऑय। उसके बाद ए और ये छोटा ऊ था, आऊ, ठीक है, आओ, जैसे house, now, cow, now, cow, house, आऊ बना, ठीक है। उसके बाद ए ऐसे उल्टा वाला ऐसे करके ए टाइप का, और ये यू है, ये ओ बना, ओ, जैसे फोन, फोन, ठीक है, ओ बना। उसके बाद आई और ये क्या है, ये हमने यहां पढ़ा था अभी, ठीक है, ये रहा अबाउट वाला, ठीक है, तो ये अ के लिए होता है, ये वाला अ, तो यहां पर ए और अ बन गया, ये ई और अ बन गया, ठीक है, ये, ये ई के लिए और ये अ के लिए, ईयर, ठीक है, ear, near, ear, near, ear, near, ठीक है। उसके बाद ई और ये ऐसे वाला, ये अ के लिए है और ई किसके लिए हमने पढ़ा था, ए के लिए होता है, तो ए और अ, ए और अ क्या बना, ए, ए, तो ये बना चेयर, ठीक है, चेयर। उसके बाद यू, ये यू का साउंड, ये यू का होता है सिंबल, और ये अ का, उ, यू का था उ और अ, तो ये उ, जैसे अब उ किसमें आता है, पुअ, पुअ, उ, पुअर, पुअर। पुअर में पुअर नहीं बोलते हैं, आर की ध्वनि इंग्लिश में नहीं होती है, हम र नहीं बोलते हैं किसी भी वर्ड में, ठीक है। जैसे टीचर नहीं होता, टीचर होता है, ऐसे ही पुअर नहीं होता, पुअर होता है, पुअर। तो यहाँ पे उ और अ का आ गया, ठीक है। तो गाइस इसको आपको क्या करना है, <clears throat> पिछले वाले एग्जाम में आपका ये पूछा गया था बॉय वाला, ये आपका एग्जाम में आ चुका है REET में कि बॉय में कौन सा है, बॉय, तो अ और य, बॉय। तो अगर आप इनकी हिंदी हिंदी भी पढ़ लेंगे ना, अगर आप इनको डेली डेली पाँच मिनट भी देख लेंगे तो आपको ये याद हो जाएगा, टेंशन बिल्कुल नहीं लीजिएगा। इनको आपको ऐसे ही एज इट इज याद रखना है, स्क्रीनशॉट चाहे तो आप ले लीजिए, ठीक है, बार बार इनको आपको रिवाइज करना पड़ेगा। चलिए अब चलते हैं कॉन्सोनेंट्स की तरफ। चौबीस कॉन्सोनेंट्स हमारे थे, इनको मैंने ऑलरेडी यहाँ पार्ट्स में डिवाइड कर दिया है सो दैट कि आपको ईजी हो जाएगा इनको याद करने में, क्योंकि यहाँ से भी प्रश्न आ चुका है। पहला प्रश्न ये आपका पूछा गया था कि कितने फ्रिकेटिव्स होते हैं इंग्लिश के अंदर, ये आपका एग्जाम में आ चुका है REET में, तो हो सकता है कि कोई और आ जाए, है ना। तो आ-, आपके सबसे पहले प्लोसिव्स देखते हैं। हमारे सिक्स प्लोसिव्स Sounds होते हैं जिन्हें हम ऑक्यूलसिव भी कहते हैं, तो दोनों सेम है, ऑक्यूलसिव या प्लोसिव्स आता है, कितने प्लोसिव्स हैं, तो यहाँ पर क्या है, छह प्लोसिव Sounds होते हैं। कौन कौन से, जस्ट नेम याद रख लो, ठीक है, याद रख लो कितने कितने हैं आपके, अ, टोटल सिक्स प्लोसिव्स हैं, जिसमें से पी प के लिए, बी ब के लिए, ट के लिए, ड के लिए, क के लिए और ये ग के लिए, ठीक है। हिंदी भी बता दी है मैंने, तो याद रखना है प, P B T, P B T, D K G, P B T, D K G, ठीक है। तो ये आपके प्लोसिव्स हो गए। नाइन हमारे फ्रिकेटिव Sounds होते हैं, आ चुका है इसमें फ्रिकेटिव में एफ फ के लिए, वी व के लिए, ये था के लिए थीटा, द, ये सा, सा होता है, और ये ज के लिए, ये आपका श के लिए, ये भी ज के लिए और ये एच, ठीक है। तो अभी हम इनको यहाँ पर डिस्कस करेंगे नीचे, बस आप इनके नेम याद रखो, एफ वी और ये आपका थीटा, फिर ये आपका द, उसके बाद एस जेड श जेड और ये आपका एच, ठीक है। तो आपके नाइन क्या है, फ्रिकेटिव्स है। टू हमारे एफ्रिकेट Sounds होते हैं, एफ्रिकेट्स की संख्या दो होती है, बहुत आसान है, टी और ये ऐसे ऐसे करके है स्लैश जैसा, ये आपका किसके लिए होता है, आपका, अ, जो टी एफ होता है ये आपका च के लिए होता है और ये आपका ज के लिए होता है, च और ज, ठीक है। तो ये आपके दो क्या है, एफ्रिकेट्स हैं। नेजल्स की संख्या तीन होती है, नेजल्स जो न-, अ, नाक से जिनका ध्वनि का कुछ साउंड आता है, नेजल्स में तीन है, एम एन और ये एक एन जैसा है थोड़ा ऐसे लॉन्ग, ये आपका, अ, सिंग में आता है, जैसे सिंग, रिंग, ठीक है, जिसमें आपका इंग की ध्वनि आ रही है ना, ई और ग वाली इंग या न और ग वाली आ रही है, तो वो इसमें होता है, ठीक है, नेजल्स में आता है। तो नेजल्स तीन है, एम, एन और ये थोड़ा सा एन जैसा ही है, ऐसे करके देख लेना, वो पहचान जाओगे आप। आपको सिर्फ इनके नंबर्स याद रखने हैं, ठीक है। उसके बाद वन हमारे लेटरल अप्रोक्सीमेट साउंड होता है, एक एल होता है जिसे हम लेटरल साउंड कहते हैं। लेटरल साउंड पूछेगा, एक लेटरल साउंड है, एल होता है, इतना याद रखो, और बहुत डिटेल में नहीं पूछेगा, इसके अंदर नहीं पूछेगा क्या है, ठीक है। लेटरल साउंड का बेसिकली ये मतलब होता है कि जो जब हम इनको प्रोड्यूस करते हैं तो टंग, जो मिडिल टंग है उसकी पोजीशन नहीं होती है, साइड पता नहीं कहीं जो ध्वनि होती है वो साइड टंग से होती है, ठीक है। तो इतना याद रखो, बहुत डिटेल में नहीं पढ़ना इनको। उसके बाद आपके थ्री अप्रोक्सीमेट साउंड्स होते हैं, ठीक है। आपका वन लेटरल साउंड, थ्री हमारे अप्रोक्सीमेट्स होते हैं, जिसमें आपका डब्ल्यू और ये आपका जे जैसा जो है ये य के लिए होता है, और R, W J R, W J R, लेकिन जे की जो साउंड है वो य होती है, ओके। तो ये तो बस बेसिक था, ये एज इट इज याद रखना है, रिवीजन के लिए था। सिक्स प्लोसिव्स जिन्हें ऑक्लूसिव भी कहते हैं, नाइन फ्रिकेटिव साउंड्स होते हैं, टू एफ्री में आपके एफ्रिकेट्स साउंड्स दो होते हैं, थ्री हमारे नेजल्स हैं, वन हमारा लेटरल साउंड होता है और थ्री हमारे अप्रोक्सीमेट साउंड्स होते हैं, ठीक है। अब जो छोटे छोटे हैं वो तो आपको याद हो जाएंगे, बड़े बड़े भी हो जाएंगे, थोड़ा थोड़ा रो, रोज रोज आप देख लोगे तो, ठीक है। अच्छा, इसके अलावा एक चीज और पूछा जाता है कि जो कॉन्सोनेंट साउंड्स होते हैं ना, वो वो साउंड वैसे होते हैं जिनके जब हम जिनको प्रोड्यूस करते हैं साउंड्स को, तो कहीं ना कहीं हमारा जो है किसी भी जो एयर का फ्लो है वो बीच में क्या होता है, उसमें रुकावट आती है, यानी कि कोई एब्स्ट्रक्शन आ रहा है, कोई रुकावट आ रही है, वो हमारे कॉन्सोनेंट साउंड्स होते हैं, ठीक है, जिसमें हमारा टीथ, हमारा जो लिप है या जो टंग है, वो सारी चीज़ें इन्वॉल्व होती है। लेकिन जो हमारे वॉवल्स होते हैं ना, वॉवल साउंड वो साउंड है जो बिना किसी रुकावट के, जहाँ पे जो एयर का फ्लो है वो बिल्कुल सीधा हो जाता है, वो हमारे वॉवल्स होते हैं, ठीक है। और एक बात और याद रखना कि कॉन्सोनेंट साउंड्स को हम ज़्यादा देर तक नहीं बोल सकते। आप जितनी देर तक जिस साउंड को बोलोगे तो वो हमारे वॉवल्स में कन्वर्ट हो जाएगा, ठीक है। जैसे मैं बोलूँ अगर यहाँ पे फ फ बोलूँ, तो अगर मैं फ की ध्वनि से कोई भी वर्ड बोल रही हूँ, मैं बोल रही हूँ फिश, तो फी बोल रही हूँ तो मेरा ई आ जाएगा। इसीलिए यह है कि भाई कॉन्सोनेंट साउंड्स को हम ज़्यादा देर तक, बहुत देर तक प्रोड्यूस नहीं करते हैं, क्योंकि वो वॉवल साउंड हमारे कहीं ना कहीं प्रोड्यूस हो जाते हैं, ठीक है। ये बेसिक बातें हैं जो मुझे जो याद आ रहा है वो मैं आप लोगों से शेयर करती जा रही हूँ, बस याद रखना है, ठीक है, आ, कि इनमें क्या होता है कि इनको प्रोड्यूस करने में कहीं ना कहीं एयर फ्लो एयर फ्लो में रुकावट आती है, कहीं ना कहीं हमारे जो टंग है, टिथ है, या जो हमारे जो वोकल्स हैं उनका कहीं ना कहीं हमारे माउथ का जो पार्ट है वो वो चीज़ें इन्वॉल्व यहाँ होती हैं। लेकिन इधर क्या है कि बिना किसी रुकावट के साउंड जो है, ध्वनियाँ जो है वो हम प्रोड्यूस कर लेते हैं। ये फ़र्क है दोनों में। अच्छा, नाइन याद रखना वॉइसलेस Sounds होते हैं और पंद्रह हमारे वॉइस्ड कॉन्सोनेंट Sounds Sounds होते हैं। काफ़ी लोगों को कंफ्यूजन होती है, याद रखना नौ हमारे वॉइसलेस Sounds होते हैं जिनमें ध्वनि नहीं है और पंद्रह हमारे ऐसे कॉन्सोनेंट्स हैं जो वॉइस्ड होते हैं। तो ऐसे टोटल मिलके कितने बने, चौबीस कॉन्सोनेंट बने। हमने यहाँ पे सबके नंबर्स को डिस्कस कर लिया है। अब हम थोड़ी सी इनकी हिंदी देखेंगे, ठीक है। अब ये जो पार्ट है ना, ये वो पार्ट है जो इंपॉर्टेंट है। कौन सा पार्ट है ये? ये वो पार्ट है जो इंपॉर्टेंट है, क्योंकि देखो इतना आसान तो नहीं आएगा पेपर में, एफ और पी तो नहीं आएगा जहां तक मुझे लगता है, क्योंकि अभी तक आप पिछले एग्जाम उठा के देखोगे तो वही वाले साउंड पूछे गए हैं जो थोड़े ट्रिकी होते हैं। तो इनकी हिंदी आप याद रखिएगा। पहले आपका थीटा होता है, ये थ जैसा, ये जो ऐसे करके ऐसे होता है, ये आपका थीटा जैसा जो है ये थ के लिए होता है। जैसे किसी भी अगर वर्ड में थ की ध्वनि है, ठीक है, जैसे मैं बोलूँ, जैसे मैं बोलूँ थीफ, ठीक है, मैं बोलूँ थीफ तो था है, ठीक है, थीफ था हो गया। या द, द की ध्वनि है दिस, या मैं बोलूँ थॉट, थॉट में पूछूं थॉट में ये था क्या है, ये थॉट में थॉट बोलते हैं ना इसको, तो था हो जाएगा थीटा। दिस, या मैं बोलूं द, ठीक है, तो द की ध्वनि है। या ये श है, जैसे मैं बोलूं नेशनल, नेशनल, नेशनल में ये जो टी आई का साउंड है वो बताइए, अगर ऐसा एग्जाम में आ सकता है तो ये श के लिए होता है, जो इस तरह से होता है ऐसे करके, श के लिए नेशनल। नेशनल में ये जो टी आई है इसमें कौन सा साउंड है, श का साउंड है। ये इंग के लिए होता है, जैसे मैं बोलूं S I N G sing, R I N G ring, ठीक है, सिंग रिंग, तो ये एन वाला होता है, लंबा वाला, इस तरह से जो हमने यहाँ डिस्कस किया था नेजल्स में, ठीक है। उसके बाद ये टी और ऐसे करके जो होता है एफ जैसा, ये च के लिए होता है, जैसे मैं बोलूं चर्च, चर्च, चार्म, चिक, तो ये आपका च के लिए, च जिसमें आए, बोलने पे जिस शब्द में च आ रहा है तो वो आपका आंसर ये हो जाएगा। डी और जेड करके जो होता है वो ज के लिए होता है, जैसे मैं बोलूं जज, ठीक है, मैं बोलूं जग या मैं बोलूं जज, जग जज, ज आ रहा है तो ज की ध्वनि ये होगी। तो अगर आपको इनकी हिंदी भी पता है ना तो भी कर लोगे, ठीक है। उसके बाद ये जो ऐसे करके है थ्री जैसा जो ज है, ये ज के लिए होता है ज, ज, जिसमें श और ज की ध्वनि है। जैसे मैं बोलूं प्लेजर, प्लेजर, या मैं बोलूं लेजर, लेजर, लेजर टाइम होता है ना, जिसे हम, हम कहते हैं कि हम खाली समय बिता रहे हैं, मेरा खाली समय, यानी कि this is my leisure time, leisure, pleasure, pleasure, ज में पूरा टोटल पूरा पूरा ज नहीं आ रहा। अगर आप ध्यान से इसको समझेंगे तो ये इसमें आपका ये वाला आता है, थ्री जैसा जो है ये ज है। प्लेजर में अगर पूछेगा तो ये वाला आंसर आएगा, ठीक है। उसके बाद जेड फॉर जेब्रा वाला, जू जिप ज, ठीक है, ज ज, ये वाला, ठीक है? जेड फॉर जेब्रा में आता है। प्लेजर वाला जेड अलग है और जू वाला जेड अलग है, ठीक है? उसके बाद यहाँ पे आते हैं, आई का हमने देख लिया, बड़ी की मात्रा, जैसे फीट, ईट, ठीक है? ये ई की मात्रा छोटी की, ठीक है? जैसे मैं बोलूँ पिन, टिन, छोटी की मात्रा। ये ए की ध्वनि है, बैट, कैट, रैट, ए, ठीक है? आपका ए में क्या आ जाएगा? टेन, पेन, ठीक है? उसके बाद ये ए की ध्वनि है, ए, ठीक है? अगर ए और ई करके कुछ आ रहा है उल्टा तो वो बड़े उसकी है, तो यहाँ पे आपका ये वाला इसमें बैट होगा, ठीक है? बैट, हम बेट नहीं बोलते हैं ना, बेट नहीं बोल रहे, हम बोल रहे हैं बैट, बै, बै, बड़े ए की मात्रा। तो ये आपका ए और ऐसे करके आएगा, ये उल्टा ए है और ई है, थोड़ा इस तरह का समझ लेना। और ये वाला ए किसके लिए होता है, जैसे मैं बोलूं pen, pen, ten, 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 ठीक है, दोनों में फर्क है। उसके बाद ओ, ओ के लिए ऐसे सी करके होता है, ओ, हॉट, पॉट, हॉट, नॉट, ओ, ठीक है। उसके बाद ये ओ वाला जिसमें बिंदु है, यानी कि जहां पे साउंड क्या है, लॉन्ग हमें बोलना है, तो यहाँ पे ये वाला बिंदु आ जाएगा, ठीक है। जैसे कॉट, टॉट, पॉ, टॉट, कॉट, तो आपका ये वाला आ जाएगा, ठीक है। उसके बाद ये ओ के लिए होता है कार, मार्च, कार, मार्च, ठीक है, ऐसे ए और ये बिंदु। उसके बाद अर का एक साउंड आता है जो हमने यहाँ डिस्कस किया था, या तो ऐसे थ्री करके आएगा या तो ऐसे उल, ऐसे ए आएगा, उल्टा ए, जैसे इस तरह से, ठीक है। तो दोनों अगर आता है तो दोनों का अर वाला साउंड होता है, ठीक है। बर्ड, अर्थ, बर्ड, अर्थ, ठीक है। तो अगर बर्ड में I R का साउंड पूछ रहा है, अर्थ में इसका साउंड पूछ रहा है, तो आपका आंसर क्या बनेगा, ये बनेगा, ठीक है। अर का साउंड होता है, बर्ड, अर्थ, फर्स्ट, ठीक है, वो वाला हो जाएगा। उसके बाद यू का साउंड, ये वाला यू है तो छोटा यू हो गया, बिंदु नहीं है जिसमें, या ऐसे करके कई बार यू आता है, ये वाला यू भी आता है, तो कंफ्यूज नहीं होना है, छोटे यू की मात्रा है। ऐसा वाला यू आता है तो भी छोटे यू की मात्रा है। अगर, अगर आपके एग्जाम में ऐसा वाला यू है और ऐसे बिंदु है तो ये निश्चित ही क्या है, बड़े यू की मात्रा होगी, ठीक है। जैसे मैं बोलूँ मून, मून, ठीक है, या मैं बोलूँ यहाँ पे वुड, तो वुड में ये आएगा, ओके। तो यहाँ पे ऊ की मात्रा होगी, दोनों ऊ की मात्रा में फर्क याद रखना है। लास्ट क्या था, यहाँ पे जे था, जे जो होता है वो य के लिए होता है, ये एग्जाम में आ चुका है आपके REET में। यस, येलो, बोलेगा येलो में कौन सा साउंड है, येलो में जो ये वाई का साउंड है ये कौन सा है, तो वाई का साउंड जो है य के लिए होता है येलो, लेकिन जो सिंबल है वो क्या होता है, येलो के लिए वाई सिंबल नहीं होता, येलो के लिए जो सिंबल है वो जे होता है, छोटा वाला जे, ठीक है, स्मॉल वाला जे। तो ये थे गाइस कुछ इनकी सिंबल्स को समझाने की कोशिश की है।
और थोड़ा डिस्कस करने की कोशिश की है। I hope कि आपको ये जो आज का सेशन था इसमें काफ़ी सारी चीज़ें क्लियर हुई होंगी, आपका रिवीजन ज़रूर हुआ होगा। I am sure आप पढ़ाई कर रहे होंगे और अपनी तैयारी को कंटिन्यू कर रहे होंगे और वीडियो आपको ज़रूर कहीं ना कहीं मदद की होगी। अगर आपको कोई भी सजेशन, कोई फीडबैक, कुछ भी आपको देना है, कोई कन्फ्यूजन है तो आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर अपने कमेंट को ड्रॉप कीजिएगा और मैं कोशिश करूँगी आपका रिप्लाई करने की। इसके अलावा आप telegram group पे ज्वाइन हो सकते हैं, आप मुझे INSTAGRAM पे फॉलो कर सकते हैं। लिंक आपको सभी चीज़ का वीडियो के आपके कमेंट सेक्शन में मिल जाएगा। अगर आपको इसकी प्रैक्टिस करनी है तो मैंने बहुत सारी वीडियोस प्लेलिस्ट में बना रखी है, चैनल पे जा करके चेकआउट करना REET इंग्लिश के नाम से, ENGLISH REET के नाम से। और प्रैक्टिस सेशन मैंने बहुत सारे REET के लिए स्पेशली इसके लिए बना रखे हैं मैंने, स्पेशली इस पे भी मैंने वीडियो बहुत सारी बना रखी हैं, ज़रूर चेकआउट करिएगा और telegram group पे ज्वाइन कीजिएगा PDFs के लिए, ठीक है। तो फिर मिलते हैं अगले सेशन में। ओके गाइस, थैंक यू।